बच्चों, Gurukul में आपका स्वागत है। आज हम लोग class 10th के साइंस में नियंत्रण एवं समन्वय चैप्टर के अंतर्गत पौधे कैसे वृद्धि करते हैं इस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं। और पौधों में वृद्धि के कारण जो गति होता है वह गति किस प्रकार का होता है और इसके लिए कौन से उत्तरदायी होते हैं इसके बारे में हम लोग जानेंगे। और यह जो गति करने की जो क्रिया है उसका नाम है, ऐसे पौधों में जो गति होती है, ठीक है, जो गति होती है उस गति को अनुवर्तन कहा जाता है, ठीक है, ट्रोपिज्म भी बोला जाता है। और यह ट्रोपिज्म होता क्या है, अनुवर्तन, इसके बारे में और इसके लिए कौन-कौन तरह के कारक इसमें सहायक होते हैं जिसकी उपस्थिति में ही यह संभव हो पाता है। कुछ पर्यावरणीय प्रेरक भी होते हैं, जैसे प्रकाश है, गुरुत्वाकर्षण है, ठीक है, इसके चलते भी पौधों में कुछ अनुवर्तन आता है, गतियों में परिवर्तन आता है। इसके अलावा हम लोग ये भी जानते हैं कि पौधे जो हैं, पादप की जो जड़ है हमेशा नीचे की ओर वृद्धि करते हैं और उसका जो प्रो भाग है, जड़ मतलब नीचे का भाग पौधा का और प्रो मतलब ऊपर तना या उपतना के बाद जितने भी भाग हैं उस सभी शाखा ही सब, तो प्रो जो है ऊपर की ओर गति करता है और पृथ्वी से दूर वृद्धि करते हुए आगे की ओर बढ़ता है। तो यह जो परिवर्तन आता है या गति करने की गति कर वृद्धि के कारण जो गति होता है, इसको भी इस चैप्टर में, इस video में समझेंगे। तो चलिए पहले है कि अनुवर्तन क्या होता है। अनुवर्तन मतलब पौधों की गति। तो कहता है कि अनुवर्तन का परिभाषा उत्तेजना की दिशा में पौधों की गति को अनुवर्तन कहते हैं, ठीक है, पौधों की गति को अनुवर्तन कहते हैं। अब है कि अनुवर्तन कितने प्रकार के होते हैं, तो अनुवर्तन जो है चार प्रकार के होते हैं। प्रकाश के चलते अनुवर्तन होता है, गुरुत्वाकर्षण के चलते अनुवर्तन होता है, जल के चलते अनुवर्तन होता है और कुछ रासायनिक पदार्थ मतलब खाद ये सब जो हम लोग देते हैं वह रासायनिक पदार्थ है, उसके चलते भी पौधों में की वृद्धि होता है और उसके चलते उसमें गति होता है। तो चलिए पहले पहला जो है अनुवर्तन का प्रकाश, उसका नाम है प्रकाशानुवर्तन। अनुवर्तन का पहला प्रकार का नाम है प्रकाशानुवर्तन। तो प्रकाशानुवर्तन नाम से ही पता चल रहा है कि प्रकाश के कारण, प्रकाशानुवर्तन मतलब प्रकाश के कारण। तो प्रकाश के प्रति पौधों के, प्रकाश के प्रति पौधों के भाग की गति, ठीक है, जैसे सूर्य, जैसे सूर्यमुखी का सूर्य की दिशा की ओर मुड़ना, यह प्रकाशानुवर्तन कहलाएगा। अब दूसरा जो है उसका नाम है गुरुत्वानुवर्तन। गुरुत्वानुवर्तन मतलब गुरुत्वाकर्षण बल के कारण या पृथ्वी में जो है, तो गुरुत्वाकर्षण के प्रति पौधों के भाग की गति गुरुत्वानुवर्तन कहलाएगा। जैसे जड़ की गति, जड़ हमेशा क्या होता है, पृथ्वी के नीचे की ओर तरफ जाता है, गुरुत्वाकर्षण की तरफ जाता है।
तीसरा है जलानुवर्तन। तो जल के प्रति पौधों के भाग की गति जलानुवर्तन कहलाएगा। और जैसे में है कि जड़ को जल की ओर गति करना, यदि आप कोई पौधा है और उस पौधा है, यदि पौधा रखा हुआ पौधा के बगल में यदि आप जल कर दीजिएगा तो पौधा का जो जड़ है वह जल की ओर गति करने लगेगा। तो यह हो गया जलानुवर्तन। और यहाँ पर देख ही रहे हैं फिगर के माध्यम से यह भाग ऊपर की ओर जा रहा है गुरुत्वाकर्षण से दूर, और जड़ जो है गुरुत्वाकर्षण की ओर जा रहा है। यहाँ फिगर में आप देख रहे हैं प्रकाश है, प्रकाश जैसे खिड़की के तरफ से आ रहा है तो पौधा का जो तना है वह प्रकाश की ओर गति करना चालू हो गया, प्रकाश की ओर मुड़ना शुरू हो गया। अगला जो पॉइंट है वह है चौथा प्रकार रसायनानुवर्तन। ठीक है, रसायन मतलब रासायनिक पदार्थ के चलते। ठीक है, रासायनिक उत्प्रेरक के प्रति पौधों के भाग की गति रसायनानुवर्तन कहलाएगा। जैसे में पराग नलिका द्वारा बीजांड की ओर वृद्धि करना, या पौधा है उसमें यदि पौधा वृद्धि नहीं कर रहा वहाँ खाद दे दिए तो उसके चलते उसमें वृद्धि होने लगना, हरियाली आ जाना, यह रसायनानुवर्तन का उदाहरण है। एक क्वेश्चन है पादप हार्मोन से रिलेटेड कि पादप हार्मोनों को नियामक क्यों कहते हैं। ठीक है, नियामक मीन्स रेगुलेटर्स। ठीक है, रेगुलेट करने वाला क्यों पादप हार्मोन को कहा जाता है। इसका आंसर है कि पादप हार्मोनों की सूक्ष्म मात्रा पौधों में चमत्कारी परिवर्तन ला देती है और इसके प्रभाव से कई प्रकार की पादप क्रियाओं के बीच एक साथ समन्वय स्थापित हो जाता है। तो इसीलिए पादप हार्मोनों को नियामक कहते हैं। ठीक है, तो पादप हार्मोन जानते हैं कि पादप हार्मोन के चलते उसमें बहुत तरह का परिवर्तन, बहुत से देखिएगा कि कोई पौधा फूल नहीं दे रहा है, फूल खिल नहीं रहा है, लेकिन जैसे उसमें हार पादप हार्मोन डाल दीजिएगा वह देखिए पौधा जो है खूब फूल और फल देना शुरू कर देगा। तो इसीलिए पादप हार्मोन को नियामक कहा जाता है।